जय श्री राम। पवन पुत्र हनुमान भगवान श्री राम के बहुत बड़े भक्त माने जाते हैं। बोला जाता है कि जिस घर में भगवान राम की पूजा होती है, वह हनुमान जी सदैव उनकी रक्षा के लिए खड़े रहते हैं। पवन पुत्र हनुमान हर संकट का नाश करने वाले हैं। मंगलवार का दिन हनुमान जी को समर्पित है और मंगलवार के दिन ही हनुमान जी की विशेष पूजा आराधना करने का विधान है। विशेष तौर पर हनुमान जी की पूजा पुरुष ही करते हैं और अगर महिलाएं हनुमान जी में अपनी भक्ति रखती हैं तो उन्हें कुछ विशेष नियमों का पालन करना जरूरी होता है। मंगलवार के दिन सुंदर कांड का पाठ, हनुमान चालीसा, बजरंग बाण या संकट मोचन का पाठ करने से हर प्रकार के मनोरथन तो पूर्ण होते ही हैं और वह मनुष्य सदैव ही हर प्रकार के संकटों से मुक्त भी रहता है। संकट मोचन हनुमान अष्टक का पाठ करने से वह व्यक्ति हर प्रकार के संकटों से दूर रहता है। बोला जाता है कि जिस घर में हनुमान चालीसा का पाठ सदैव होता है, वहाँ पर कोई भी संकट या कोई भी ऊपरी चक्कर, कोई भी नकारात्मक शक्ति उसके घर में प्रवेश नहीं कर सकती। हनुमान जी बड़े ही दयालु हैं और राम भक्त हनुमान हमेशा ही अपने भक्तों की रक्षा करने के लिए तत्पर रहते हैं। वैसे तो वह बाल ब्रह्मचारी है और हर महिलाओं का सम्मान करते हैं, इसीलिए वे किसी भी महिला को अपने सामने नतमस्तक नहीं होने देते। परंतु जो महिलाएं हनुमान जी में श्रद्धा रखती हैं उन्हें कुछ नियमों का पालन करना चाहिए। तो आज इस वीडियो में हम इसी पर चर्चा करेंगे कि हनुमान चालीसा को किस तरह पढ़ना चाहिए और उसके क्या-क्या नियम हैं और क्या mahilayen hanuman ji का पूजा पाठ कर सकती हैं और अगर कर सकती हैं तो उन्हें किन-किन नियमों का पालन करना ज़रूरी होता है। हेलो दोस्तों, मैं रिधिमा हाजिर हूँ आपके सामने एक नए वीडियो के साथ। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें, साथ में वीडियो को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन बटन को भी अवश्य दबाएं ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और जानते हैं सबसे पहले कि हनुमान चालीसा जो पाठ करते हैं उसके नियम क्या है। जो पुरुष हनुमान चालीसा का विशेष रूप से रोज पाठ करता है उसके घर में सुख समृद्धि हमेशा बनी रहती है। हनुमान चालीसा पाठ करने के कुछ विशेष नियम बताए गए। कहा जाता है कि हनुमान चालीसा के साथ साथ अगर बजरंग बाण का पाठ भी किया जाता है तो विशेष रूप से लाभ प्राप्त होता है। हनुमान चालीसा या तो आपको सुबह सूर्योदय के समय पढ़नी चाहिए या फिर शाम के समय पढ़ना चाहिए। आप हनुमान जी का हवन भी कर सकते हैं, इससे आपका जो तपोबल है वो अवश्य ही बढ़ता है। हनुमान जी को सदैव ही लाल रंग की चोला चढ़ाना चाहिए और लाल रंग के जो पुष्प अर्पित करने चाहिए। जब आप हनुमान जी के सामने दीपक जलाते हैं तो उसमें बाती भी लाल रंग की होनी ही चाहिए। हनुमान जी को चना और गुड़ का प्रसाद बहुत ही प्रिय है। अगर आप उनका विशेष पूजा करते हैं तो आपको हनुमान जी को चना और गुड़ का प्रसाद चढ़ाना चाहिए। और अगर आप कोई मिष्ठान भगवान जी को अर्पित करते हैं तो वह शुद्ध घी में बना होना चाहिए। अगर आप हनुमान जी की कोई विशेष साधना करते हैं तो वो जो साधना है वह विशेष मुहूर्त पे करनी चाहिए और वो दिन भी मंगलवार का ही होना चाहिए, क्योंकि मंगलवार का दिन हनुमान जी को समर्पित है। हनुमान जी का पूजा या साधना करते, विशेष अनुष्ठान करते वक्त आपको मांस मदिरा का सेवन बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए और उन दिनों आपको ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहिए, क्योंकि हनुमान जी एक ब्रह्मचारी थे। इसीलिए उन दिनों आपके मन में किसी भी प्रकार का कामुक विचार उत्पन्न नहीं होना चाहिए। अगर बात करें तो हनुमान चालीसा को पढ़ते समय आपको कौन सा ऐसा विशेष नियम अपनाना चाहिए जिससे आपको कुछ ही दिनों में चमत्कारी लाभ देखने को मिले। तो जब भी आप हनुमान चालीसा का पाठ करते हैं तो उससे पहले आपको 108 बार राम जी का नाम स्मरण करना चाहिए, अर्थात एक माला राम नाम का जप करना चाहिए और उसके बाद हनुमान चालीसा का पाठ करना चाहिए। आप अगर ऐसा रोज करेंगे तो आप पाएंगे कि आपके साथ कुछ चमत्कारी लाभ और विशेषतः ये चमत्कार देखने के लिए मिलते हैं, जिससे आपका मन प्रसन्न हो जाता है और आपको ये सदैव विश्वास हो जाता है कि आपके द्वारा की जाने वाली हनुमान जी की आराधना हनुमान जी स्वीकार कर रहे हैं और वो आपसे खुश होकर आपकी हमेशा रक्षा कर रहे हैं। और जिन मनोरथन के लिए आपने हनुमान जी का पूजा आरंभ की है वो मनोकामना शीघ्र ही पूर्ण होने वाली है। और अब बात करें तो क्या mahilayen hanuman ji ki puja आराधना कर सकती हैं? अगर वो उनकी आराधना कर सकती हैं तो उन्हें किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, किन किन विशेष नियमों का पालन करना उनके लिए ज़रूरी हो जाता है, चलिए इसके बारे में बात करते हैं। जो mahilayen hanuman ji में श्रद्धा रखती हैं और उनकी पूजा अर्चना करना चाहती हैं, उनके लिए कुछ विशेष बातों का ध्यान रखना आवश्यक होता है। जैसे कि उनको हनुमान चालीसा, सुंदरकांड या संकट मोचन का पाठ करने का तो चल सकता है, लेकिन कभी भी उन्हें बजरंग बाण का पाठ नहीं करना चाहिए। वह हनुमान जी को कभी भी सिंदूर अर्पित नहीं कर सकती, ना ही उन्हें चोला चढ़ा सकती हैं। अगर आप श्रद्धा रखती हैं, हनुमान जी को चोला चढ़ाना चाहती हैं, तो आप अपने परिवार के किसी पुरुष सदस्य से बोलकर उनके हाथों से हनुमान जी को चोला चढ़ा सकते हैं। अगर ऐसा ना कर सकें तो मंदिर के पुजारी से बोलकर उनके हाथों से आप चोला चढ़वा सकती हैं। साथ ही आप उनके सामने दीपक जला सकती हैं और उनको अपने हाथ से भोग बनाकर खिला सकती हैं। अगर आप उनके सामने सुंदरकांड का पाठ करती हैं तो यह विशेषता अच्छा होता है, लेकिन बजरंग बाण का कभी भी पाठ ना करें।
जब रजस्वला स्थिति होती है तो हनुमान जी के पास आपकी परछाई भी नहीं पड़नी चाहिए और ना ही कभी भी आप उन्हें स्पर्श करें, क्योंकि वह पूर्ण रूप से बाल ब्रह्मचारी हैं। इस तरह और आपको महिला को एक बात और ध्यान रखना चाहिए कि उन्हें हमेशा अपने पिता के रूप में ही पूजा करनी चाहिए। ये विशेष रूप से ध्यान रखें हनुमान जी की पूजा आराधना करते समय। तो ये थे हनुमान जी के बारे में बातें कि आपको हनुमान चालीसा पाठ करते समय किन किन नियमों का पालन करना चाहिए। अगर आप सुंदरकांड से या फिर हनुमान चालीसा से शीघ्र लाभ प्राप्त करना चाहते हैं तो आपको उसको पढ़ने से पहले क्या करना चाहिए, और अगर आप स्त्री हैं तो आपको किन किन बातों का विशेष ध्यान रखना चाहिए। आशा करते हैं कि यह वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करें, साथ में सब्सक्राइब भी ज़रूर करें और शेयर अधिक से अधिक करें। जय श्री राम।